चलिए जी, हम इसको बॉल में डालते हैं। ये देखिए। अस्सलाम वालेकुम, welcome to hamara pyara kitchen। तो चलिए जी, आज हम बना रहे lobia ka salan। तो ये देखिए, हमने 150 ग्राम रात को भिगो के रखे थे, तो ये अच्छी तरह से फूल चुके हैं ये। तो अभी इसकी हम बनाने की तैयारी करते हैं। तो इसको अभी हम बॉईल करते हैं। कुकर में इसको 2 सीटी लगा लेंगे। तो ये पानी हमने अच्छी तरह से 3-4 बार पानी इसको साफ़ करके धो चुके ले, तो ये अच्छा साफ़ पानी है। तो इसको अभी हम रखेंगे बॉईल करने के लिए। हमने 2 गिलास के करीब पानी इसमें डाला है। अभी इसमें 1 चम्मच हम नमक डालेंगे, बाकी के नमक हम बाद में ऐड करेंगे। तो इसको देते हैं अभी हम कुकर पे ढक्कन। कुकर रख दिए है गैस पे। इसको 2 से 3 सीटी लगा लेंगे। बाद में हम जब तक के हम बाकी के मसाले की तैयारी करते हैं। वहाँ पे कुकर पे हमने कुकर लगाने रखे हैं। तो यहाँ पे हम तेल रखे ले, कढ़ाई में 3 चम्मच तेल हमने ऐड किया हुआ है। इसमें थोड़ा से कड़ी पत्ते को डालते हैं हम। इसी के साथ में हम ये 2 मीडियम साइज़ की प्याज हमने ऑमलेट कट करे हैं, ये भी इसी में डाल देते हैं। इसको अच्छी तरह से सौटे कर लेते हैं, हल्का सा पिंक कलर इसको आने देते हैं। बाकी हम बाद में मसालों को ऐड करेंगे। तो ये देखिए, हमारी प्याज जो है तो अच्छे से कलर आ चुका है हल्के से इसमें। तो ये 2 टमाटर मीडियम साइज़ के टमाटर, इनको हमने बारीक से चॉप करके करे हैं इसमें। अगर आपको पीसना है तो आप पीस के भी इसको मिक्सी के जार में पीस भी सकते हैं। तो इसको अच्छी तरह से यहाँ मिक्स करते हैं और इसके साथ में हम थोड़ा सा नमक ऐड करेंगे, क्योंकि हमने पहले भी कुकर में नमक ऐड किया हुआ है। तो अभी हम <clears throat> हिसाब से नमक डालेंगे इसमें। और यहाँ पे इसको ढक्कन देते हैं हम। ये इस पर हम ढक्कन रखते हैं और इसको हम थोड़ा सा 5 मिनट के लिए छोड़ते ही हूँ इस तरह से। चलिए जी, ये 5 मिनट हो चुके हमारे, तो इसको देखते हैं। तो यहाँ मकसद ये है कि टमाटर है तो अच्छी तरह से गल जाना चाहिए। तो देखिए, टमाटर है तो अच्छे से सॉफ्ट हो चुके हैं। तो अभी हम इसमें बाकी के मसाले थोड़े ऐड करेंगे। जो मसाले ये है, गैस को यहाँ पे थोड़ा स्लो करते हैं। यहाँ पे हमने आधा चमचे से कम ज़ीरा पाउडर लिया हुआ है, 1 चम्मच भर के धनिया पाउडर है, आधे चमचे से कम हमने यहाँ पे हल्दी लिया और 1 चम्मच हमने कसूरी लाल मिर्ची ली है भुक्की। तो ये भी इसमें हम ऐड करते हैं। इसको करते हैं अच्छी तरह से मिक्स। इसी के साथ में अभी हम यहाँ पे थोड़ी सी हरी धनिया और 4 हरी मिर्ची, छोटी छोटी हरी 4 मिर्ची हमने ऐड किए। नमक और मिर्ची अपने हिसाब से लीजिए। तो ये इसमें हम ऐड करते हैं। तो देखिए, ये इसमें हमने गैस को भी हाई किया हुआ है और ये पानी है तो ये इसमें हम थोड़ा सा पानी ये जो है ऐड करते हैं इसी में। और टमाटर को फिर से हम गलने के लिए छोड़ते हैं 1 से 2 मिनट के लिए, ताकि ये अच्छे से ग्रेवी हो जाए हमारे। इसको ढक्कन रखते हैं यहाँ पे। चलिए जी, देखते हैं इसको हम मसाले को। देखिए कितने अच्छे से मसाले भुन चुके हैं हमने। फिर 2 मिनट के लिए छोड़े थे इसको। तो इसका तेल जो है ये भी ऊपर आ चुका है।
अब यहाँ पे हम बाकी के ये जो हमने lobia उबालने के लिए रखे थे तो ये भी देखते हैं हम। तो इसको भी देखिए अच्छे से हमने 3 से 4 सीटी लगा लिए है। तो हम दिखाते हैं इसको। ये देखिए, आप देख सकते हैं ये कितनी अच्छी तरह से सॉफ्ट हो चुके हैं ये देखिए। तो बस अभी ये हम इसमें ऐड करेंगे। तो ये देखिए हमारा ग्रेवी वाला lobia का मस्त मज़ेदार सालन तो तैयार है। अब इस पर हम बाकी के मसाले थोड़े ऐड करेंगे। तो यहाँ पे हम थोड़े से कसूरी मेथी इसमें डालेंगे, इससे इसका टेस्ट जायका भी अच्छा सा आएगा। यहाँ पे हम थोड़े से होममेड गरम मसाला पाउडर है, तो ये छोटे चमचे के नाप से हम ये भी ऐड करेंगे इसमें 1 चम्मच। इसको कर लेते हैं यहाँ पे अच्छी तरह से मिक्स। यहाँ पे इस पॉइंट पे हम नमक भी चेक करेंगे और यहाँ पे और थोड़ा से हम पानी इसमें ऐड करेंगे और इसको फिर 5-6 मिनट के लिए हम पकने के लिए रखते हैं। इस पर रखते हैं ढक्कन। हमने गैस 1 मिनट के लिए धीमा भी कर दिए थे ताकि इस पर जो ऑयल है तो ये सेपरेट हो जाए, ये ऊपर आ जाए। तो ये आ चुका है ऑयल। तो यहाँ पे हम करेंगे अभी गैस को बंद। तो ये देखिए हमारी lobia masala curry तैयार है। दोस्तों अगर अब तक हमारे चैनल को लाइक नहीं किए तो जल्दी से कर दो, और जो हमारे चैनल पे नए हैं तो वो सब्सक्राइब करना बिल्कुल ना भूले। बाजू में बेल आइकन है उसको भी प्रेस कर देना ताकि हमारी जो भी वीडियो आई हुई अब तक आसानी पहुंच जाए। तो ये मसाला हमारी तैयार है, ये lobia curry. तो यहाँ पे हम गैस को करते हैं बंद और इसको हम प्लेटिंग करके आपको दिखाते हैं। चलिए जी हम इसको बॉल में डालते हैं। ये देखिए तो ये तैयार है आज की रेसिपी। फिर मिलते हैं नए वीडियो के साथ। अपना बहुत सा ख्याल रखेगा और हमें दुआओं में याद रखेगा। अल्लाह हाफिज़।